तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। देखिए फ़िलहाल यहाँ पर CTET का जो है रिजल्ट CBSE द्वारा जारी कर दिया गया है और CBSE ने जो रिजल्ट जारी किया है उसका CUT OFF कितना गया है, CUT OFF लिस्ट मैं आपको दिखाऊंगा। और CUT OFF में जो है बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। ये बदलाव किया है ये अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, जिससे जो है लाखों बच्चे जो है पास हो गए हैं। तो आपको जो है घबराना नहीं है, मैं एक एक करके कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो है मैं आपको CUT OFF दिखाऊंगा, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में। तो चलिए बिना देरी किए हुए मैं आपको जो है कैटेगरी वाइज CUT OFF दिखा रहा हूँ कि CBSE ने अब की बार कितना जो है CUT OFF गया है CTET का। तो देखिए फ्रेंड्स, CUT OFF दिखाने से पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आपको जो है CTET में जितना मार्क्स है वो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब मैं जो है आपको एक एक करके कैटेगरी वाइज जो है CUT OFF दिखा रहा हूँ। देखिए बात किया जाए अगर जनरल का, तो जनरल में अगर आप मेल हैं और आपका जो है नब्बे या नब्बे से ज़्यादा जो है अंक आ रहा है तो आप जो है CTET क्वालिफाई हैं, ठीक है। ये मैं जनरल की बात कर रहा हूँ, वो भी मेल का, ठीक है। वहीं जनरल अगर फीमेल की बात किया जाए तो फीमेल कैटेगरी से हैं और आपका बेरासी या इससे अधिक नंबर आ रहा है तो आप जो है CTET क्वालिफाई हैं। इन दोनों का तो हो गया, ये जनरल कैटेगरी का हो गया। अब ओबीसी की बात किया जाए तो ओबीसी, ओबीसी देख लीजिए, एससी देख लीजिए और एसटी देख लीजिए, ठीक है। अगर आप इस कैंडिडेट, इस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं और आपका जो है बेरासी नंबर आ रहा है, बेरासी नंबर या बेरासी नंबर से ज़्यादा, तो आप जो है CTET क्वालिफाई हैं। क्या है? CTET क्वालिफाई हैं। और यदि आप इन्हीं में से फीमेल हैं तब भी आपका जो है बेरासी नंबर आ रहा है तो आप जो है पास हैं, ठीक है। और बहुत सारे जगह में एससी और एसटी का जो है, जैसे बिहार का मान के चलिए, बिहार में जो है पचहत्तर नंबर पर भी आपको जो है CTET क्वालिफाई माना जाता है, बहाली में मौका दिया जाता है। तो अगर आपका इतना भी नंबर आ रहा है तो आप बिहार में एलिजिबल हैं, बिहार के कोई भी वैकेंसी आएगी सातवां चरण तो उसमें आप भर सकते हैं। तो इतना जो है CUT OFF जाता है, इतना ही CUT OFF अब की बार भी गया है, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जितना नंबर आ रहा है वो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।